प्रेंड माइब में इस कमावधिप सिंग नीजर और वैलकावव पूस्ट चैनल जदिन न्यूव वन है तो आप जहां पर चैनल पर आएं आपका धन्यवाग्व और आप वीडियो को देखिए अब्सक्राइब किजिए प्ले लिस्ट में जाए शेकिए आपके कॉंटेंट आपका टॉबिक को यह आपको मिलता है जदि नहीं मिलता है तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और साथ में आज का जो टॉपिक बता रहना चाहता हूं हम लिमेट पी उपर काम करने वाले हैं यह लास्ट फर्स्ट वार्ट हमने किया था लिमेंट यह लिमेट को प्रूब करने का मैथड के आपकी सिंपल है और बता देना चाहता है इस प्रूब करने से पहले आपके प्यारे से फेस्ट पर एक प्यारी सी समाइल होगी तभी हम इसको कर पाएंगे तो चली स्टार्ट करते हैं आपका टॉपिक हमने करना करना कि मैं पर जो लिमेंट है जुनिक हो नहीं यह तो हम जाबर कॉंट्रेट इक्शन से ही प्रूब कर पाते हैं मैथ में काफी तरह मैसीज जिनको आप डिरेक्ट सौन नही सौन तो पाइग् आपके पास क्या होगा विदाच लॉस्स जैनर्यलिटी हम इन मैं से क्या होगा यह दो नमबर टू अनिकोल है तो वो क्या होगा एक दूसरे से बड़ा हो सकता है तो हम लेट कर लेखते हैं माला जो एल ना ग्रेटर दैन डैश है इसको टूसरे से डिवाइड कर दूं तो कोई फर्क पड़ेगा यह तो पॉस्टिव रहेगा लेकिन जे ग्रेटर दैन जिरो ही रहेगा विच इंप्लाइस एल माइनस एल डैश होगा टूसरे पॉस्टिव नमबर और यहां पर लिमट में हम एक एपसाइलन को डिफाइन करत अभी जे हमने एपसाइलन को डिफाइन कर दिया और जे हमने लेकर चले अभी इसके उपर डैफिनेशनल का आती है कैसे करना सिंपल डैफिनेशनल जो पार्ट बने मैंने आपको करवाई थी कि हमारे पास है क्या if we have हमानी जो लिमट है एक्स्टेंडिंग टू एक्स इस ए एक्जिस्ट होता है और हमारे पास क्या है कि already exist है तो we can easily find we can find a real number हमारे पास एक positive real number होता है data 1 हम ले ले लेते हैं जो कि epsilon की उपर ही डिपेंड कर रहा है such that मारे पास क्या होगा just applying the definition जो हमने की थी f of x minus of a less than epsilon किसके लिए 4 0 less than x minus of a less than data 1 number 1 इसको मार कर दें जबी x minus of a है हमारे पास because my extending to a दोनों का difference जैसे दोनों का difference इससे कम आता और जहें हमें help कर दे f x minus of a difference को इससे शोड़ा करने में तो हमें कहते हैं कि limit exist करती है और same line के उपर similarly हम लिख सकते हैं similarly 4 आपके पास जो limit है extending to a f of x is equal to l dash तो सारी किसा line की 4 epsilon greater than 0 जो रोच यह similar है आपके पास एक बहाँ पर क्या होगा data 2 होगा जो epsilon q पर depend करेंगा जो line सारी सेम आपके लिखने है we can find a real number data 2 such that इसकी उपर भी definition apply कर देते हैं such that क्या होगा f of x minus of l dash less than epsilon 4 0 less than x minus of a less than data to market test number 2 अभी मैं आपको जहां पर data 1 और data 2 हमारे के लिए आच चुका है कि मारे जो हमारे पास यह first part था जह data 1 के लिए अभी जहां पर एक चीज़ उब्ज़र कीजिए f x minus l less than epsilon जब आपका x minus c less than data 1 और यह जो f x minus l dash less than epsilon है जे इसके लिए एकस माइनस है लेकिन यह जो function ना x minus है जो दोनों में सेम है मिन जदी यह data 1 से कम है तो हमारे पास यह answer रहा है जदी यह data 2 से कम है तो मारे पास यह answer है कि जदी मैं आपको समझाने की कोशिए करो कि माहा लेजे मारे पास data 1 है और यह data 2 है और जो first function है वो इस area में मारे पास true हो रहा है और जो second function है वो जहां से नीची इससे less इसमें true हो रहा है तो जदी कोई एक ऐसा number find कर ले जिसके लिए दूनों true हो जाए जहां पर देखिए common section जहां पर आ रहा है इन दोनों में से जो भी शोटे होगा जो भी minimum होगा मां देजे मेरे पास जहां पर नबर माल लेजे कि इन दोनों से शोटा है अभी data के लिए जह first function में true हो और second function में true होगा कि हम इसको दो जो different को एक में merge कर देंगे तो उसके लिए हमने क्या करना है लाट कर लिया कि data हमारे पास क्या है इन दोनों में से minimum है जो भी minimum है उसको हमने choose कर लिया simple data तो therefore आपकी जो equation number 1 वो क्या होगी अभी फ of x minus of l mod less than आपका epsilon किसके लिए होगा भी 0 less than x minus of a less than data because जो चीज़ data से शोटी है वो automatic data कौन से भी शोटी होगी जो दीजे minimum है तो जो आपका 3 हो जाएगा और similarly जो आपके पास equation number 2 आपने बना रखी थी होगा जाएगी f of x minus a dash less than epsilon 4 0 less than x minus of a less than data जे भी हमारा data के लिए true हो चुक है अभी हमने जे एक simple function रख लिया कि f x minus a dash जे भी एपसाइलन से शोटा है कब जब आपके x minus a की mod less than data जे common आच चुक है और ये दो different जो हमारे पास function थे वो दोने इसके लिए true हो रहे है अभी contradiction का आप लेकर आएं अभी contradiction का पार्ट है तो आप इसको पहले नोड कर लिए अपनी notebook पर आप इसको लिख सकते हैं लिखना चाहते है और एक रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को प्लीज ऑनलाइन ही बॉच केजिए ये काफी कम आपकी 50-100 MB लग सकती है लेकिन इसका benefit यह होगा कि चैनल को बॉस्ट आप जाएगा और ये जो वीडियो में डाव रहता हूं जो भी अप्लोड गरता हो डिरेक्ट आपके पास आज अब यह अपके पास जदी कोई नंबर पॉस्टिव में आपका टू ग्रेक्टर देन जिरो है तो आपके टू की एपसुलिट वैलू की होगी बूर टू के एक्कुल ही होगी कि टू का मौर टू की एकुल अभी जह नंबर पॉस्टिव है जिसको हम लिख सकते हैं अभी हमन मेरे पास प्लस का है ठीक है इसके साथ माइनस की आटेक्स हो जा देते हैं तो इसको ब्रेक्ट में डालिया अभी एक एक और मेरे को पॉस्टिव जा लिए जैसे कॉमल ही है जे पॉस्टिव होगे और साथ में एल बचीचे पॉस्टिव थी लेकिन आपने नेक्टिव कॉम अभी जहां पर हम अप्लाई करते हैं देफुर वाई क्वेशन नुबर 3 & 4 इस इस वाट एफ एस माइनस यह भी लेस दन एपसाइलन है और साथ में जेवाल नंबर भी लेस दन एपसाइलन है तो मारे पास टूटल जो अंसर होगा है ल माइनस हमने लिया हो लेस देन हो जा तो जहां पर आपके पास क्या होगा this is less than l minus l dash by star तो आप उसको लिख सकते हैं अपने आप से कैसे शोटा होसा होता क्या आप लिख सकते हैं कि 2 less than 2 this is never possible 2 equal to जहां पर less than equality होता तो हम लिख पाते हैं लेकिन this is not possible तो जहां पर मारे पास हम लिख सकते हैं which is not true यह मारा true नहीं ह है which is not true तो तो यहां पर हमारे true नहीं है तो हम कुछ रॉंग decision पर आप जो कि कब है जब हमने कुछ let किया था इसका मिनिंग हमने कुछ let ही गल्द किया था तो यहां पूर हमारी जो supposition थी यहां पर मारी supposition is wrong and suppression is wrong जो आपका result क्या होगा तो हैंस हम लिखेंगे ज्यदी कोई function की limit करती है तो वो जनीक होती तो hence limit of our function is always unique hence जो आपके पास limit होगी limit is unique वो 2 नहीं हो सकती है to let करने की गल्ती की थी और गल्ती का हमने मारे पास क्या result item जहां पर एक result बनाया और जो कि possible ही नहीं है इसका मिनिंग जो मने लेट किया तो वो possible नहीं था वो existing नहीं करता था कि एक function की two limits हो सके तो काफी असान थी आप इसको pause करके note कर सकते और जदी आपको वीडियो अश्य लगी तो please like करना मत बुलेगा और नीची अपने बारे में आप कहां से हो कि scholar से हो आप मेरे से बाते करते हो तो अश्य लगता है क्या मेरे को सुनते हो लेकि वह बाद में कर सकते हैं अभी नहीं so the next video को दिखने के लिए पार्ट 3 में में आपको ले लेकर आने वाला हूं इसी बेस्ट पर कि आप कैसे जाब पर definition को यूज़कर theorem example को कर सकते हैं तो अभी हम उसके उपर आएंगे next video के लिए so wait and watch for the next video and God bless you all thank you very much